नमस्कार, आप देख रहे हैं Mass Comm Junction. मैं डॉक्टर प्रदीप कुमार हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे Newcomb's Model of Communication के बारे में। जी हाँ, Newcomb के संचार मॉडल की आज हम चर्चा करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे कि मीडिया के विद्यार्थियों के लिए इसका जानना बहुत ज़रूरी क्यों है और समाज में इसका क्या महत्व है, संचार के क्षेत्र में इस मॉडल का क्या महत्व है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। Theodore Mead Newcomb was an American social psychologist, professor and author. Newcomb led the Bennington College study, which looked at the influence of the college experience on social and political beliefs. Newcomb founded and directed the doctoral program in social psychology at the University of Michigan. He propounded his model in 1953, जिसे हम Newcomb Model of Communication के नाम से जानते हैं। This model is an extension of the work by Austrian psychologist Fritz Heider जो है उसका वर्क का एक्सटेंशन है। 1946 में जिन्होंने इस पे काम किया था। Newcomb मॉडल जैसा कि आप देख रहे हैं, इसका जो स्ट्रक्चर हम आपको दिखा रहे हैं, इसमें मैसेज सेंडर होता है, मैसेज रिसीवर होता है, ये दोनों आपस में बातचीत करते हैं। तो कई बार एक सेंडर होता है, दूसरा रिसीवर होता है, और दूसरा कई बार सेंडर होता है तो दूसरा फिर रिसीवर होता है। ये हो सकता है कि दो व्यक्ति आपस में बात कर रहे होते हैं, कि आप अपने दोस्त से बात कर रहे होते हो, आप सेंडर बन जाते हो जब आप बात रख रहे होते हो, और जब आपका दोस्त आपकी बात सुन के आपको जवाब दे रहा होता है तो आप रिसीवर बन जाते हैं। तो रूटीन में ये जो है चलता है। और आप कई बार ऐसा होता है कि एक विषय पर आप बात कर रहे होते हो, टॉपिक पे। ये टॉपिक कोई हो सकता है, ये टॉपिक आम बजट हो सकता है, ये टॉपिक न्यू एजुकेशन पॉलिसी हो सकती है, या ये क्रिकेट वर्ल्ड कप हो सकता है। आप अपने दोस्त से बात कर रहे होते हैं किसी विषय में, कोई पॉलिसी, कोई मुद्दा, कोई भी हो सकता है। और जो ये ट्रायंगल है, ये दिखाया गया है कि सोशल सर्कल यानी सामाजिक परिवेश जो है उसका ये एक तरह से रिफ्लेक्ट करता है कम्युनिकेशन जो चलता है सोसाइटी में, कि सामाजिक परिवेश में जो है इस तरह से संचार चलता है। तो जो ट्रायंगल है, this is the symbol of social circle. Newcomb का जो मॉडल है इसे साइकोलॉजिकल मॉडल भी कहा गया है, क्योंकि जो Newcomb है वो social psychologist रहे, सामाजिक मनोविज्ञानी वो रहे, तो उन्होंने जो कम्युनिकेशन है उसको साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से समझा, यानी मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से उन्होंने समझा और उसी दृष्टिकोण से उन्होंने अपने संचार मॉडल को प्रस्तुत किया। क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर है वो ट्रायंगुलर है, वो एक त्रिभुज आकार का है, इसलिए इसको ट्रायंगल मॉडल भी कहा जाता है। ट्रायंगुलर को हम पहले बता चुके हैं आपसे कि ये एक सामाजिक परिवेश को दर्शाता है, जो त्रिभुज है हमारा ट्रायंगल है। Then A B X model, क्योंकि इसमें आपको दिख रहा है कि तीन एलिमेंट मेजर इसमें आपको दिख रहे हैं, ए, बी और एक्स, यानी ए जो है वो मैसेज सेंडर है, रिसीवर भी वो है दूसरे वक्त, और ये दोनों जो है ए और बी, ये दो व्यक्ति भी हो सकते हैं इंडिविजुअल, ये दो ग्रुप भी हो सकते हैं। हो सकता है पाँच छः लोग एक तरफ से बात रख रहे हैं, पाँच छः लोग दूसरी तरफ से बात रख रहे होते हैं और किसी मुद्दे पे वो बात कर रहे होते हैं। तो ये ए बी एक्स मॉडल है, यहाँ पे तीन एलिमेंट आपको मेजर दिखाई दे रहे हैं, इसलिए इसको साइकोलॉजिकल मॉडल, ट्रायंगुलर मॉडल और ए बी एक्स मॉडल के नाम से भी जानते हैं Newcomb मॉडल को। अब बात करते हैं कि कम्युनिकेशन का जो मॉडल है, Newcomb मॉडल है, ये इसका उद्देश्य क्या है या किस बारे में बात कर रहे हैं। Newcomb मॉडल जो है that talks about the role of communication in social system और सोशल पर्पस ऑफ कम्युनिकेशन। जो Newcomb का मॉडल है वो सामाजिक व्यवस्था में जो संचार की क्या भूमिका है या संचार का क्या उद्देश्य है उस बारे में बात करता है। This model talks about maintaining the social balance within the social system. जो Newcomb का मॉडल है वो ये बात करता है कि अगर सामाजिक व्यवस्था में या एक जो सिस्टम है उसमें अगर संतुलन नहीं है तो उसको संतुलन को कायम करने में जो संचार एक अहम भूमिका निभाता है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ए और बी, जिसका हमने पहले जिक्र किया, मैसेज सेंडर और रिसीवर जो है वो एक खास मुद्दे पे बात कर रहे होते हैं। वो मुद्दा कोई भी हो सकता है, जैसे हमने आपको बताया वो बजट हो सकता है, वो एग्रीकल्चर की पॉलिसी हो सकता है, वो हमारा किसी पड़ोसी देश से संबंध हो सकता है। किसी भी मुद्दे पे दो लोग आपस में बात कर रहे हैं या दो लोगों का समूह जो आपस में बात कर रहा है, हो सकता है उनकी उस विषय में असहमति हो। एक इंडिविजुअल जो है, एक आदमी उस विषय के बारे में अपनी अलग राय रखता है, दूसरा आदमी उस विषय के बारे में अपनी अलग राय रखता है। अगर उन दोनों की राय भिन्न है, बिल्कुल भिन्न है, जैसे होता है कि एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल, बिल्कुल अलग, ऑल टुगेदर डिफरेंट अगर उनके व्यूज हैं उस विषय के बारे में, तो जो संचार है वो लगातार चलता रहे। जैसे आप किसी से आप डिस्कस कर रहे होते हैं, बहस कर रहे होते हैं किसी मुद्दे पे, तो आप अपना तर्क रखते हैं, अगला अपना तर्क रखता है, फिर आप उसको तर्क का जवाब देते हैं। कम्युनिकेशन आपका बहुत लंबा चलता है, लगातार चलता है। ट्रेन में, बस में, चाय की दुकान पे अक्सर आप इस तरह का संचार देखते होंगे, किसी एक मुद्दे पे दो लोग आपस में चर्चा कर रहे होते हैं और वो एक दूसरे को कन्विंस करने की कोशिश करते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि वो कन्विंस नहीं कर पाते हैं और बात ज़्यादा बढ़ जाती है और उनका आपस में बोलना तक बंद हो जाता है। ऐसे में क्या होता है, आप देखते हैं किसी को कि जो पास में खड़ा होता है दूसरा आदमी, वो कहता है कि छोड़ो यार, चेंज द टॉपिक। तो ऐसे में क्या होता है कि उनकी आपसी सहमति बनाने के लिए कई बार ऐसा भी होता है, आसपास के लोग कहते हैं चलो यार मुद्दा छोड़ो और अब हम और मुद्दे पे बात करते हैं। यानी ये जो कम्युनिकेशन का मॉडल है, यहाँ पे ये कहना चाह रहा है कि दो लोगों के बीच में चर्चा लगातार होती रहेगी, ज्यादा होती रहेगी, जब तक उनकी उस विषय के बारे में या तो सहमति बन जाए या उस टॉपिक को ही चेंज कर लिया जाए। या फिर क्या होता है, उस टॉपिक पे जब आप बात कर रहे होते हैं तो दो लोग जो आपस में ये मान लें कि हाँ आपका तर्क इस विषय में बेहतर है और मेरा तर्क थोड़ा सा कमजोर है, यानी ये वहाँ होता है जहाँ पे बहुत समझदार लोग आपस में डिस्कशन कर रहे हो। यानी एक तीसरे विषय के बारे में जब दो लोगों की राय एक मत होगी तो संचार जो है वो बेहतर होगा, और अगर उनकी राय अलग है तो असंतुलन कायम होता है। लेकिन इस असंतुलन को संतुलित करने के लिए, बैलेंस मेंटेन करने के लिए दोबारा जो है उनका संचार करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए कई बार ऐसा होता है कि आप अपने दोस्त के साथ किसी मुद्दे पर चर्चा कर रहे होते हैं, बात बहुत आगे बढ़ जाती है, ना आपका दोस्त मानता है ना आप मानते हैं। फिर क्या होता है कि आप किसी दिन एक वीक दो वीक के बाद दोबारा उस मुद्दे पर बात करने बैठते हैं, हो सकता है उस मुद्दे पर आपकी आधा घंटा पौना घंटा डिस्कशन के बाद एक राय बन जाती है। यानी Newcomb भी यही कहना चाह रहे हैं कि जो संचार है, जो कम्युनिकेशन है, वो बैलेंस मेंटेन करता है सोशल सिस्टम में। यानी जो एक संतुलन, जो असंतुलन की स्थिति आपके बीच में बनी हुई थी, काफी दिन से बनी हुई थी एक विषय को लेकर के, वो जो संतुलन दोबारा कायम हुआ वो केवल हुआ केवल और केवल संचार की वजह से। इसलिए केवल ये दो दोस्तों का मुद्दा नहीं है, बहुत बार ऐसा होता है कि पब्लिक और गवर्नमेंट के बीच में बहुत से इश्यूज होते हैं, मिल मालिक और मजदूरों के बहुत में इश्यूज होते हैं, टीचर और स्टूडेंट के बहुत से इश्यूज होते हैं, या मीडिया हाउस और उसकी ऑडियंस जो है, उसके रीडर हैं, उनके बीच में बहुत से इश्यूज होते हैं। तो उन मुद्दों का जो समाधान है वो संचार के जरिए होता है। तो यहाँ पे सोशल पर्पज ऑफ कम्युनिकेशन की बात की गई है, या सोशल सिस्टम में जो कम्युनिकेशन है वो क्या भूमिका निभाता है उसके बारे में बात की गई है। आगे हम और उदाहरणों के जरिए इसको अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। जैसा हमने आपको पहले वाली स्लाइड में बताया कि द बैलेंस is disturb, यानी अगर संतुलन नहीं है, ए और बी दोनों आपस में बात कर रहे हैं लेकिन किसी मुद्दे को लेकर उनकी राय एक मत नहीं है, तो वो दोबारा बात करते हैं। यानी हमें हमने यहाँ पे लिखा है if the balance is disturb, यानी संतुलन अगर नहीं है, दो जो बात करने वाले उनमें है, then it is restored with the help of communication. Communication as a means of sustaining relationships between people, यानी जो संचार है इसी से दो लोगों के बीच में संबंध स्थापित होते हैं। Communication is the key to success. आइए इस एक उदाहरण के जरिए हम इसको समझना चाहते हैं। ये उदाहरण हमने कॉलेज कैंपस से लिया है, क्योंकि आप सभी स्टूडेंट जो हैं कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं तो इसको अच्छे से समझ पाएंगे। यहाँ पे ए है स्टूडेंट, स्टूडेंट जो है उनका समूह है, विद्यार्थियों का समूह जो है वो ए है। बी यहाँ पे है कॉलेज का एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कॉलेज का प्रशासन जो है, एक तरफ कॉलेज का प्रशासन है, एक तरफ विद्यार्थी हैं। और जो मुद्दा है एक्स जो है दैट इज फी हाइक, यानी फीस को बढ़ोतरी जो हुई है उस महाविद्यालय में। ए और बी इनका संचार बहुत अच्छा चल रहा था पहले, स्टूडेंट बड़े ओबीडियंट हैं, सारे काम अच्छे से कर रहे हैं, कॉलेज की सारी बातों को फॉलो कर रहे हैं। लेकिन इतने में जो मुद्दा बाद में आया वो आया कि कॉलेज ने फीस बढ़ा दी। कॉलेज ने कहा कि हमने फीस बढ़ाई है और आप इस फीस को जमा करवाइए। इन्होंने कम्युनिकेट किया स्टूडेंट्स के साथ, लेकिन स्टूडेंट ने कहा कि हम ये फीस बढ़ी हुई नहीं देंगे, बिकॉज आपने जो फीस बढ़ाई है वो अचानक डबल कर दी है और हम इतनी फीस नहीं भर सकते, बल्कि हम चाह रहे हैं कि फीस अगर आप बढ़ाएं भी तो इतनी बढ़ा सकते हैं। लेकिन कॉलेज कह रहा है कि हमारे खर्च ज़्यादा हैं, हमें फीस बढ़ानी होगी, हमने कई साल से फीस नहीं बढ़ाई। कॉलेज अपने तर्क दे रहा है कि हमारे खर्चे बढ़े हैं, हमने कई साल से फीस बढ़ाई नहीं, या बहुत से रीजंस जो है लॉजिक दिए जा रहे हैं कॉलेज प्रशासन की ओर से। उधर दूसरी तरफ विद्यार्थी जो है वो अपने तर्क दे रहे हैं कि कोविड में हमारी फैमिली की इनकम घटी है, या हम इतनी फीस पे नहीं कर सकते, या हमारी फैमिली जो है वो हम मिडिल क्लास से हैं, बिलो मिडिल क्लास से हैं, वो अपने तर्क रख रहे हैं। स्टूडेंट अपने तर्क रख रहे हैं, कॉलेज अपने तर्क रख रहे हैं।
स्टूडेंट अल्टीमेटली जब बात नहीं बनती तो स्ट्राइक पर चले जाते हैं कॉलेज अपने स्तर पर, हो सकता है उनको कुछ स्टूडेंट्स को रस्टिकेट करता है, यानी मामला बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है कि स्टूडेंट जो अपनी बात पे अड़े हुए हैं, अपने तर्क उन्होंने दिए, बी जो है जो कॉलेज का एडमिनिस्ट्रेशन है वो अपने तर्क देता जा रहा है, और दोनों तरफ से जो कम्युनिकेशन जो है वो ऐसा चल रहा है कि बड़ी खींचतान है कि वहाँ से कुछ को रस्टिकेट भी किया गया है, स्ट्राइक पर जा रहे हैं, क्लासेज नहीं हो पा रही हैं, कॉलेज अपने स्तर पे प्रयास कर रहे हैं, और धीरे धीरे हुआ कि कम्युनिकेशन एक दो चार मीटिंग्स के बाद बिल्कुल बंद हो जाता है। तो ऐसे में क्या है, जो फी हाइक जो एक मुद्दा है उस विषय को लेकर के ए और बी यानी कॉलेज और कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं उनमें आपस में काफ़ी विवाद चल रहा है, जो पहले ठीक होता था लेकिन इस विषय पर असहमति की वजह से उनके बीच में जो कम्युनिकेशन हुआ उस पर उनकी एक राय नहीं बन पाई और कम्युनिकेशन जो है उनका डिस्टर्ब हो गया है और आज बिल्कुल बंद है कम्युनिकेशन, कॉलेज की क्लास भी नहीं लग पा रही और प्रदर्शन जारी है। ऐसे में Newcomb का मॉडल क्या कहता है, सोशल पर्पज क्या है, यानी कम्युनिकेशन का यहाँ पे पर्पज क्या है। स्टूडेंट्स में ही कुछ जो लोग हैं, चाहे वो एक स्टूडेंट यूनियन के मेंबर हो सकते हैं, वो कॉलेज प्रशासन से फिर मिलने जाएं और ये कहें कि सर इसमें पढ़ाई का नुकसान हो रहा है, और कॉलेज प्रशासन भी इस बात को समझे और वो कहे कि ठीक है हमने फीस बढ़ाई है इतनी ज़्यादा, लेकिन फीस का बढ़ाना भी ज़रूरी है और आप जो है चूंकि हो सकता है इतनी बड़ी फीस ना दे पाएँ तो हम इसमें हो सकता है थोड़ा सा कम कर दें। फॉर एग्जाम्पल अगर वो फीस डबल की गई थी, हंड्रेड परसेंट उसमें इंक्रीज हुआ था, तो हो सकता है ट्वेंटी फाइव या थर्टी परसेंट कॉलेज जो है कम्युनिकेशन के बाद, जब इनमें दोनों में लगातार संचार होगा तो लगातार कम्युनिकेशन के बाद एक्स पर यानी फी हाइक के मुद्दे पर हो सकता है कॉलेज प्रशासन ये मान जाए कि हाँ हम मानते हैं कि फीस ज़्यादा बढ़ाई गई और फीस जो है वो हंड्रेड परसेंट की बजाय हम थर्टी परसेंट इंक्रीज कर रहे हैं, और हो सकता है स्टूडेंट्स भी इस बात पर खुश हो जाएं और जो मुद्दा जिनका है, जो फी हाइक का है, उस पर उनकी एक राय बन जाए, यानी फीस बढ़ेगी लेकिन वो इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। ऐसे में क्या हुआ, और ये होता कब है जब दोनों तरफ से संतुष्टि होती है, because college प्रशासन जो है उसको भी ये लगा कि हमने फीस ज़्यादा बढ़ाई थी इसलिए इतनी ज़्यादा गलत है, हम थोड़ी बढ़ा लेते हैं। स्टूडेंट्स को भी ये लगा कि कॉलेज प्रशासन ने अपनी गलती को माना है और इतनी ज़्यादा जो फीस बढ़ाई गई थी उसको उन्होंने कम किया है। यानी यहाँ पे ए और बी, स्टूडेंट्स और कॉलेज प्रशासन के बीच में बहुत अच्छा संचार चल रहा था। फी हाइक एक मुद्दा ऐसा आया जिस पर दोनों की एक मत राय जो है नहीं बनी, विवाद बढ़ा, स्ट्राइक तक हुई और उनकी बोलचाल तक आपस में बंद हुई, कम्युनिकेशन बंद हुआ। Then किसी तरीके से, चाहे कॉलेज प्रशासन की तरफ से कुछ लोग आगे आए, स्टूडेंट्स की तरफ से कुछ दो चार लोग आगे आए, उन्होंने दोबारा उस बातचीत को रिज्यूम किया, दोबारा बातचीत करना शुरू हुई फी हाइक पर लेके, और लगातार संचार के बाद, जैसा आप देखते हैं कई बार जब स्ट्राइक होती है तो बैठकों का दौर चलता है, जो अलग अलग आंदोलन होते हैं उनमें, वो इसीलिए होता है, कम्युनिकेशन इसीलिए होता है ताकि उन चीज़ों का समाधान करा जा सके। तो यहीं पे सोशल पर्पस की बात की गई है, या उसका जो सामाजिक उद्देश्य संचार का है, या जो एक, जैसे कि हमने बात करा टू मेंटेन बैलेंस, जो एक संतुलन बना हुआ था स्टूडेंट्स और कॉलेज प्रशासन में, उसको जो दूर किया है वहाँ पे कम्युनिकेशन एक अहम रोल प्ले करता है। और फी हाइक पे जो स्ट्राइक चल रही थी, जो समस्या चल रही थी, उसको दूर करने में कम्युनिकेशन ने एक अहम भूमिका निभाई। तो यही Newcomb का मॉडल कहता है, social purpose of communication to maintain balance in social system with the help of communication. ये इस Newcomb मॉडल की सबसे बड़ी जो बात है कि ए और बी के बीच में अगर असंतुलन है, किसी मुद्दे को लेके बातचीत नहीं है, असहमति है, तो उनके रिलेशंस भी इवन खराब हो जाते हैं। कई बार आप देखते हैं कि सरकार के खिलाफ जब कई बार धरना दिया जाता है किसी मुद्दे को लेकर के तो बड़ी खींचतान हो जाती है, लेकिन वहीं कुछ लोग उसमें से आगे आते हैं, बातचीत करते हैं, बीच का रास्ता निकाला जाता है और संचार के जरिए उस पर सहमति बनती है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज मैंने बात की Newcomb मॉडल की। इसी तरह के कुछ और विषयों के साथ हम आपके बीच आते रहेंगे। आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mass Comm Junction. धन्यवाद।